Money View app से लोन आपको क्लोज कैसे करना है? देखिए Money View app में आपने लोन अप्लाई जब किए होंगे, उसमें पंद्रह हज़ार, दस हज़ार या सात हज़ार जो भी लोन मिला है, उसको loan close कैसे करना है? देखिए जो प्रोसेस है बताऊंगा। जैसे loan close कर देते हो तुरंत ही आपको लोन फिर से मिलेगी क्या नहीं मिलेगी, कैसे क्या करना है, सारा डिटेल्स बताऊंगा। आपको क्या करना है, देखिए आपको Money View app को ओपन कर देना है। यहाँ देख सकते हो, देखिए Money View app में देखिए मुझे पंद्रह हज़ार का लोन मिला था कई महीने पहले, और इसको लोन मैं क्लोज करना चाहता हूँ। देखिए क्लोज करने का प्रोसेस क्या है, आपको देखिए लोन जब मिला होगा उसमें थ्री मंथ या सिक्स मंथ पेमेंट करने के बाद क्लोज का ऑप्शन मिलेगा। देखिए फिलहाल अभी तो क्लोज का ऑप्शन दिख रहा है, लेकिन हाँ फिलहाल डेट नहीं दिखा रहा होगा। देखिए मुझे पंद्रह हज़ार का लोन मिला था, मैंने जैसे अप्लाई किया, आपको आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक डिटेल्स डालते हैं, आपको लोन अप्रूवल मिल जाती है। कुछ सिबिल चेक किया जाता है, सिबिल के बेसिस में लोन ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट मिलते हैं। और देखिए पंद्रह हज़ार को लेने के बाद मुझे नाइन मंथ का ई एम आई बनी थी। देखिए मैंने सारा डिटेल्स पे कर चुका हूँ, अभी छः मंथ का पे कर चुका हूँ, दिसंबर का लास्ट छः मंथ का ई एम आई हो चुका है। और देखिए मैंने पहले भी loan close कर रहा था लेकिन क्लोज नहीं हो रहा था, क्योंकि वहाँ साफ साफ लिख रहा था छः मंथ ई एम आई कंप्लीट होने के बाद loan close कर सकते हो। देखिए मेरा नौ मंथ का बना था, इसलिए छः मंथ ई एम आई कंप्लीट करने के बाद क्लोज कर सकता हूँ। देखिए आपका जब छः मंथ का ई एम आई होगा तो थ्री मंथ पेमेंट करने के बाद क्लोज का ऑप्शन दिखेगा। अभी क्लोज कैसे करना है, देखिए यहाँ सारा डिटेल्स दिखा रहा है आपको, छः मंथ कंप्लीट हो चुका है। अभी क्लोज करने के लिए देखिए यहाँ थ्री बट थ्री डॉट का बटन दिखा है, उसको क्लिक करना है। क्लिक करने के लिए यहाँ दिखा है क्लोज का ऑप्शन दिखा है, उसमें जैसे क्लिक करेंगे देखिए यहाँ ओवर ड्यू अमाउंट जो है जीरो दिखा रहा है, पेनल्टी जीरो दिखा रहा है, आउटस्टैंडिंग अमाउंट जो है पाँच हज़ार चार सौ फोर्टी थ्री रुपीज़ दिखा रहा है। अब ये देखिए नीचे जो चार्जेस लिख रहा है फाइव रुपीज़। जब यहाँ पर लेट का ऑप्शन दिखा रहा है टुडे और लेट, लेट का ऑप्शन में जैसे क्लिक करेंगे देखिए आपको जितना दिन के बाद, अभी देखिए सैलरी आपको मिलने वाली है दस तारीख या पंद्रह तारीख या बीस तारीख, बीस तारीख जैसे क्लिक करेंगे देखिए अमाउंट जो है इंटरेस्ट डेट जो है, है इंटरेस्ट बढ़ रहा है, मतलब आज क्लोज करेंगे तो फाइव रुपीज़ दिखा रहा है। जब आप जितने दिन लेट करके आपको पेमेंट करना है, क्लोज करना है, तो इंटरेस्ट यहाँ बढ़ते चला जा रहा है। जब आपके पास पैसे फुल पैसे अभी है तो टुडे करके यहाँ नीचे जो बटन दिखा रहा है पे नाउ में क्लिक करना है, आपको फ़ोन पे गूगल पे से पैसे क्लियर कर देंगे, क्लोज हो जाएगा। जब आपके पास पैसे नहीं है या कल है मिलने वाली है, दो दिन के बाद पैसे आएगी, तभी आप डेट जब फिक्स करके देख सकते हो चार्जेस कितना लग रहा है। ठीक है, इस तरह से आप क्लोज तो कर देंगे। जब आप तुरंत आपके पास क्लोज करके दोबारा से हाई अमाउंट लेना चाहते हैं, देखिए आपका सिबिल फिर से चेक किया जाएगा। कई लोग क्या बोलते हैं कि मैं loan close कर दूंगा फिर से अमाउंट वहाँ देखने लगेगा, विड्रॉल कर दूंगा, ऐसा नहीं है। अब देखिए मुझे पंद्रह हज़ार का लोन मिला है, फिर से मैं क्लोज करके फिर से री अप्लाई करूँगा, मेरा सिबिल चेक किया जाएगा। मेरा सिबिल जब ठीक ठाक रहेगा तो पंद्रह हज़ार मिल जाएगा, सिबिल अच्छा खासा नहीं है तो मुझे यहाँ सात हज़ार या पाँच हज़ार या तीन हज़ार भी लोन मिल सकती है। कई लोग बोलते हैं कि देखिए मैं जैसे loan close कर दूंगा, मैं सारा ई एम आई कंप्लीट कर चुका हूँ, मुझे हाई अमाउंट चाहिए। देखिए हाई अमाउंट तभी मिलेगी, आपका सिबिल चेक किया जाएगा, फिर से सिबिल के बेसिस में लोन मिलती है।
एक गलती मत कीजिए, क्योंकि देखिए अभी मैं जो पंद्रह हज़ार का लोन में मैं क्लोज कर सकता हूँ। जैसे ही मैंने पाँच हज़ार मैंने सारा पेमेंट किया, loan close हो जाएगा। फिर से मैं विड्रॉल करूँगा तो फिर से सिबिल चेक किया जाएगा, अमाउंट वहाँ डिसाइड होगा आपको लिमिट कितना दे रहा है। Money View जो कंपनी है, लोन ऐप है, फिर से आपका सिबिल चेक किया जाएगा, पैन कार्ड आधार कार्ड के बेसिस में चेक किया जाएगा। उसके बाद फाइनल होगा लोन अप्रूवल कितना मिल रहा है, उसके बाद आप विड्रॉल कर सकते हो। जिन लोगों का इमरजेंसी है, देखिए एक या दो ईएमआई बाकी होगा, उन लोग बोलते हैं कि सारा पेमेंट कर देंगे, फिर से लोन अप्लाई करके हाई अमाउंट ले सकते हैं। ऐसा गलती मत कीजिए, क्योंकि सिबिल के बेसिस में आपके सारा लोन ऐप चल रहा है। सिबिल आपका जब ज़्यादा होगा तो हाई अमाउंट मिल सकती है, वही उससे ज़्यादा दो हज़ार या तीन हज़ार या पाँच हज़ार ज़्यादा हाई अमाउंट मिल सकती है, उससे ज़्यादा तो नहीं मिलेगी। और सिबिल जब आपका डाउनफॉल जा रहा है, मतलब सिबिल आपका ठीक ठाक नहीं है, कई लोन ऐप में आपको लोन नहीं मिल रहा है, तो कि Money View ऐप में लोन चल रहा है, जैसे loan close कर देंगे Money View ऐप में लोन मिलेगा नहीं मिलेगा कुछ गारंटी नहीं है। और जितना अमाउंट यहाँ मिला था पहले वही अमाउंट मिलेगा, कुछ गारंटी नहीं है। आपको लोन कम भी मिल सकती है और लोन नहीं भी मिल सकती है, ये ध्यान रखना है। आपका जो भी मंथली ईएमआई मंथली पेमेंट कर, करते रहना है। loan close करके दोबारा से लोन अप्लाई करेंगे। जिन लोग अप्लाई करना चाहते हैं उनका पहले सिबिल आप चेक कर लेना है। आपको फ़ोन पे में जाना है या गूगल पे में जाना है, सिबिल चेक कर लेना है कितना है, सेवन फिफ्टी या सेवन ट्वेंटी होगा तो आपको मिल जाएगा। लेकिन सिबिल देखिए आपको दो महीने लेट में मिलती है। अभी देखिए फ़िलहाल जो नया अपडेट के साथ जो मिलती है अभी, अब फ़िलहाल अब आज के डेट में सिबिल कितना है वो तो गूगल पे कोई नहीं दिखाएगा। जो आपका करंटली सिबिल स्कोर होगा उसी के बेसिस में आपको लोन मिलेगी। अभी देखिए लोन तो क्लोज करना बहुत आसान है, छः मंथ ईएमआई कंप्लीट करने के बाद मुझे loan close हो जाएगा। जिन लोगों का छः मंथ का ईएमआई बना होगा, तीन मंथ का ईएमआई पेमेंट करने के बाद loan close करने का ऑप्शन मिल जाएगा, क्लोज कर सकते हो। जिन लोग सोच रहे हैं कि loan close करके दोबारा से लोन अप्लाई करना है, अभी हाई अमाउंट सिबिल के बेसिस में सारा लोन ऐप चल रहा है, आपको ध्यान समझ के loan close करके लोन अप्लाई कर सकते हो। वीडियो चला तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.